मैं हूँ वारिस खान, एस दिल 24 न्यूस के सभी दर्सकों का मैं स्वागत करता हूँ मद्यप्रदेश में मद्दान के बाद अब हर जीत के आकलन का सिलसिला जारी हो चुका है हमने आपको हमारे समवादाता दिनेज दसुन्दी के द्वारा तैयार की गई खरगोन जीले के मद्दान परतिसस से जोड़े जा रहे राजनितिक अनुमानों से चुड़ी एक रिपोर्ट दिखाए थी इसी कड़ी में आज हम आपको खरगोन विधान सभा के मद्दान और यहां बनते बिगरते समीकरों पर एक रिपोर्ट दिखा रहे है जैसा कि आप सब जानते हैं कि विधान सभा चुनाओ के इतिहास में इस बार खरगोन जीले में रिकॉर्ट मद्दान हुआ है यानि पिछले आकरे देखे जाए तो जीले में पहली बार मद्दान का प्रतिसस्थ 80 के लगभग रहा है खरगोन विधान सभा पर गोर करें तो कुल 11 प्रतियाश्य में थे जिसमें अन्य प्रतियाश्यों को छोड़कर मुख्य मकाबला कॉंग्रेस और भाजपा के बीच ही रहा क्योंकि यहां निर्दली के रूप में कोई बड़ा और दमदार चेहरा में नहीं था याने कुल मिला कर खरगोन विधान सभा चुनाओ का मुख्य मुकाबला भाजपा के बाल केशन पाटिदार और कॉंग्रेस के रही जोशी के बीच ही सिमट गया अब हम बात करें इनके बंते बिगरते समीकरण और कयासों की तो यहां भाजपा जाती और लाड़ियों के वोटों पर अपनी जीत की आस लगाए बेठी है तो कॉंग्रेस प्रतियासी अपनी गहरी पेट वेवार कुशलता और वचन पत्र के सहारे अपनी जीत का सहरा तया जा रहे हैं यही नहीं दोनों ही दल अपनी जीत को लेकर आश्वस्ते भी नजरा रहे हैं इतना ही नहीं दोनों ही दल अपनी जीत को लेकर इतने उसाहित हैं कि जीत के पटाके भी अभी सही फोड़ जा चुके हैं फिलहाल तो भाजपा के बाल के पाटिदार और कॉंग्र लायक होगा अब बदलते मोसम के साथ भले ही जीले में तापमान की गिरावट होती जा रही है किन्तु राजनितिक पारा अभी भी उतार पर नहीं आया है याने कि मद्दान के बाद अब जीत के अनुमान के आकड़ों में खरगोन की राजनितिक को गरमाय रखा है इस बार के खरगोन विधान सवा चुनाओं की सबसे बड़ी खासियत यह रही कि कॉंग्रेस और भाजपा दोनों ही दल के प्रत्याशी अधिकतर जन संपरका के दोरान खरगोन शेहर के मद्दाताओं को जादा आकरशित करते दिखाए दिए याने कहीं न कहीं हार जीत में खरगोन श हासन देकर इस्थानी मद्दाताओं को साथते रहे इस दोरान दोनों ही निताओं के पूत्र पुत्रियों ने भी बखुबी मेदान समाला और अब मद्दान होने के बाद प्रत्याशी भले ही थोड़े सहेज होकर अपने परिवारों के साथ समय बिता रहे हों पर तीन दिस समबर को आने वाले नतीजों की आहट ने कहीं न कहीं उन्हें व्याकुल और बेसबर कर रखा है और यह बेसबरी और उस सुकता क्यों प्रत्याशी और कारेकरताओं में नहीं हम आप में भी है और आप सभी बड़ी बेसबरी के साथ आने वाले नतीजों का इंतिजार कर र लड़ोन